नमस्कार जी, आप सभी का यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप हरियाणा ओपन स्कूल के स्टूडेंट हैं, दसवीं या फिर बारहवीं के, या फिर आप बारहवीं के स्टूडेंट हैं रेगुलर के, कंपार्टमेंट के, इम्प्रूवमेंट के, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। आप सभी के लिए वीडियो बनाई जा रही है, आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन लेके आए हैं और आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। यहाँ पे देखिएगा, हरियाणा ओपन स्कूल दसवीं बारहवीं और बारहवीं रेगुलर या फिर कंपार्टमेंट, आखिर क्या करे विद्यार्थी असमंजस में है। अब कब एग्ज़ाम होगा तो कब रिजल्ट आएगा, आगे की पढ़ाई किस प्रकार करें। देखिएगा, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की तरफ से अपने दसवीं कक्षा के जो नियमित स्टूडेंट थे उन सभी को प्रमोट किया जा चुका है। इंटरनल असेसमेंट के आधार पर उन्हें पास होने को बात कही गई है और उनका प्रोसेस भी चला हुआ है। लेकिन जो बारहवीं कक्षा के स्टूडेंट हैं रेगुलर के, वे असमंजस में हैं कि हमारे एग्ज़ाम होंगे भी या फिर नहीं होंगे, क्योंकि जिस प्रकार चार चार लाख हमारे देश में कोरोना मरीज दिन प्रतिदिन आ रहे हैं, उनको देखते हुए लगता नहीं है कि एग्ज़ाम हो पाएंगे। लेकिन सरकार कह रही है, हरियाणा बोर्ड कह रहा है कि आपके एग्ज़ाम लिए जाएंगे, आप अपनी पढ़ाई जारी रखें, ठीक है। उसके साथ साथ जो दसवीं बारहवीं ओपन स्कूल के स्टूडेंट हैं वे भी फंसे हुए हैं, उनका भी अभी कोई फैसला नहीं हुआ है कि उनको पास किया जाएगा या फिर उनके एग्ज़ाम होंगे। सरकार कह रही है, हरियाणा बोर्ड कह रहा है कि आपको पंद्रह दिन पहले बता दिया जाएगा कि आपके एग्ज़ाम लिए जाएंगे, ठीक है। लेकिन जो मीटिंग एक जून को होने वाली थी वो पहले भी हो सकती थी, लेकिन पहले नहीं हो रही है। अभी मैंने बात की थी कल ही और बताया है कि एक जून को ही मीटिंग होगी, उसमें ही फैसला होगा। लेकिन सीबीएसई बोर्ड के एग्ज़ाम ट्वेल्थ क्लास के कैंसिल होने के नब्बे प्रतिशत चांस है भाई, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे हैशटैग चले हुए हैं। जिस प्रकार से दसवीं कक्षा के एग्ज़ाम कैंसिल करवाने के लिए स्टूडेंटों ने अपना तरीका अपनाया था, उसी प्रकार से बारहवीं कक्षा को प्रमोट करवाने के लिए भी बहुत सारे स्टूडेंटों ने अपना तरीका अपनाया है। ट्विटर पर हैशटैग चले हुए हैं, यूट्यूब पर हैशटैग चले हुए हैं। उसी प्रकार से अगर आप भी चाहते हैं कि हरियाणा बोर्ड भी अपने ट्वेल्थ क्लास के नियमित स्टूडेंट, वहीं ओपन स्कूल के जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं टेंथ ट्वेल्थ के, इनको भी प्रमोट कर दें जिस प्रकार टेंथ के किए हैं, तो आप भी हैशटैग चला सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक से आप ट्विटर हैंडल से हैशटैग चला सकते हैं, या फिर आप हमें कमेंट कीजिएगा और अगर आप कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं तो आपके जो एग्ज़ाम है ये भी कैंसिल हो सकते हैं, क्योंकि जिस प्रकार से कोरोना महामारी फैली हुई है भाई, ऐसा तो नहीं है कि 10वीं वालों को तो कोरोना होता नहीं होगा और 12वीं वालों को कोरोना नहीं होगा। भाई कोरोना है वो तो किसी को भी हो सकता है, ठीक है भाई। तो सरकार की तरफ से कहा गया है कि आपके एग्ज़ाम लिए जाएंगे, लेकिन अभी फाइनल डेट नहीं बताई गई है। आप अपनी तैयारी ज़रूर रखिएगा। अगर आप कैंसिल करवाना चाहते हैं तो नीचे कैंसिल करवाने के लिए हैशटैग ज़रूर यूज़ कीजिएगा। वीडियो सभी के साथ शेयर कीजिएगा ताकि आपकी बात सभी के साथ पहुंचे। धन्यवाद।